हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 7 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है, तो उत्तर प्रदेश के जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट के तहत उत्पादों को चुना गया है हर एक ज़िलों को, तो उसको हम कवर कर रहे हैं। कल आपको हमने कुछ उत्पाद बताए थे, तो उसके बाद कुछ और उत्पाद आज हम लेकर आए हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे बांदा का, बांदा का ओडीओपी क्या है, तो सजर पत्थर शिल्प ये बांदा के लिए चुना गया है। बिजनौर का क्या है, तो काष्ठ कला बिजनौर का है। बाराबंकी है वस्त्र उत्पाद, और बुलंदशहर के लिए ओडीओपी के तौर पर सिरेमिक उत्पाद को चुना गया है। चंदौली की अगर हम बात करें तो जरी जरदोजी एवं काला चावल, और चित्रकूट की बात करें तो लकड़ी के जो खिलौने हैं ये उत्पाद चुना गया है चित्रकूट के लिए ओडीओपी के तौर पर। देवरिया के लिए तो सजावट के सामान, कढ़ाई और सिलाई के उत्पाद और रेडीमेड गारमेंट। इसके अलावा इटावा की अगर हम बात करें तो वस्त्र उद्योग और इसके साथ ही सिलाई और वस्त्र कढ़ाई, ये जो है इटावा का ओडीओपी के तौर पर चुना गया। आगे देखते हैं एटा का, तो एटा के लिए किसको चुना गया है, तो घुंघरू, घंटी और पीतल के उत्पाद ये चुना गया है एटा के लिए ओडीओपी के तौर पर। फर्रुखाबाद वस्त्र छपाई एवं जरी जरदोजी, फतेहपुर के लिए तो बेडशीट एवं आयरन फैब्रिकेशन वर्क्स, फिरोजाबाद के लिए कांच के उत्पाद को चुना गया है। गौतम बुद्ध नगर रेडीमेड गारमेंट। और दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको बता दें कि जो उत्पाद हैं उनमें से एक या एक से अधिक जिलों के उत्पाद सेम भी हो सकते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। गाजीपुर के लिए जूट वॉल हैंगिंग, गाजियाबाद के लिए अभियांत्रिकी सामग्री और गोंडा के लिए क्या है तो दालें जो है ये गोंडा के लिए चुना गया है, एक जिला एक उत्पाद के तहत खाद्य प्रसंस्करण दालें। तो दोस्तों ये थे कुछ उत्पाद उत्तर प्रदेश के और ज़िलों के, और इसके बाद कुछ और ज़िले जो है शेष बचे हैं वो भी हम धीरे धीरे कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, ग्वाटेमाला में आयोजित मेड इन इंडिया शो प्रदर्शनी में राज्य के किस जिले के होम डेकोर और होम फर्निशिंग उत्पाद को प्रदर्शित किया गया? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट है, मुरादाबाद। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में किस जिले में हाल ही में पहली एस्ट्रोनॉमी लैब यानी कि खगोलीय प्रयोगशाला का शुभारंभ किया गया? तो ऑप्शन नंबर बी झांसी में। दोस्तों उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट एट मंथ की अगर आपको PDF ebook डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां से आप ये जो PDF है वो डाउनलोड कर पाएंगे। दोस्तों ये जो PDF ebook है इसमें हमने जनवरी से लेकर के अगस्त 2022 तक यूपी करंट अफेयर्स के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य पुलिस के विशेष अनुसंधान दल यानी कि एसआईटी का नाम बदलकर के क्या रखने का निर्णय लिया है? तो इसमें एक और एस जोड़ दिया गया, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, राज्य विशेष अनुसंधान दल यानी कि स्टेट स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में साल 2022 के लिए फिजिक्स में नोबेल पुरस्कार किसे मिला है? तो साल 2022 के लिए जो भौतिकी का नोबेल पुरस्कार है वो दिया गया है, यहाँ पर डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी यानी Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलेंगर को। तो तीनों नाम याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, 2022 के राष्ट्रीय खेलों में अंडर 20 विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अंतिम पंघाल ने कौन सा पदक जीता? तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। अगला है, विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच, पाँच अक्टूबर को, पाँच अक्टूबर को जो है विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है। अगला है, भारत के चुनाव आयोग ने किसे नेशनल आइकॉन बनाया? तो किसे बनाया है? पंकज त्रिपाठी को। अगला क्वेश्चन है, बत्तीसवें बिहारी पुरस्कार 2022 के लिए किसे चुना गया? तो बत्तीसवां जो बिहारी पुरस्कार है इसके लिए चुना गया है डॉक्टर माधव हाडा को। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। अगला है, साल 2022 का संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी का प्रतिष्ठित जो नानसेन पुरस्कार है वो किसने जीता है? तो ये जीता है एंजेला मर्केल ने। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, राज्य के किस शहर में अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा? तो उत्तर प्रदेश के नोएडा में ये जो कार्यक्रम है वो आयोजित किया जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट होगा। दोस्तों उत्तर प्रदेश के संस्कृति मंत्रालय ने जो यूपी का ग्रेटर नोएडा है यहाँ पर गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय जो विश्वविद्यालय है यहाँ पर 9 अक्टूबर को एक कार्यक्रम आयोजित होगा। कौन सा? तो अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम ये जो है आयोजित किया जाएगा। कब? 9 अक्टूबर को ये आयोजित किया जाएगा। कहाँ पे? तो याद रखेंगे यूपी के ग्रेटर नोएडा में ये आयोजित किया जाएगा। अब यहाँ से याद रखेंगे, पूछा जा सकता है कि जो अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम था इसे जो है किस मंत्रालय के द्वारा इसका आयोजन किया गया? तो याद रखेंगे आप संस्कृति मंत्रालय के द्वारा इसको जो है आयोजित किया जाएगा। दोस्तों इसमें क्या होगा? तो बुद्ध धर्म के अनुयायी करीब 20 देशों के जो प्रतिनिधि हैं और जो राजदूत हैं वो इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसके अलावा गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय के जो कुल, कुलाधिपति हैं और जो राज्य के मुख्यमंत्री सीएम योगी आदित्यनाथ हैं वो भी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। तो आप याद रखेंगे जो अंतर्राष्ट्रीय अभिधम्म दिवस कार्यक्रम है ये कहाँ पर आयोजित किया जा रहा है? तो हमारे उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा में 9 अक्टूबर को ये आयोजित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुमताज खान को एफआईएच द्वारा, एफआईएच यानी कि फेडरेशन इंटरनेशनल डे हॉकी, वर्ष की उभरती हुई सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना गया, वे उत्तर प्रदेश के किस जिले से हैं? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा बी, लखनऊ से। दोस्तों भारत की फॉरवर्ड हॉकी खिलाड़ी हैं मुमताज खान, इन्हें जो है अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की उभरती महिला वार्षिक स्टार के तौर पर चुना गया है, यानी कि rising star of the year इनको जो है चुना गया है किसमें, तो याद रखेंगे अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की। दोस्तों ये कहाँ की है? तो ये हमारी यूपी की हैं, लखनऊ की रहने वाली हैं, 19 वर्षीय हैं और इन्होंने जो मुमताज खान हैं, इन्होंने इस वर्ष दक्षिण अफ्रीका में हुए विश्व कप के दौरान शानदार प्रदर्शन भी किया था। तो इसी के चलते इनका नाम याद रखेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ की उभरती हुई महिला वार्षिक खिलाड़ी के तौर पर किसको चुना गया है, तो ये चुना गया है लखनऊ की रहने वाली मुमताज खान को। अगला क्वेश्चन है, यहाँ आप इनकी इमेज देख सकते हैं मुमताज खान की। अगला है, फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? तो फैजाबाद कैंट का नाम बदलकर के रखा जाएगा Ayodhya cantt. Option number A इसका करेक्ट होगा। दोस्तों रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 4 अक्टूबर को, याद रखेंगे 4 अक्टूबर को जो उत्तर प्रदेश में फैजाबाद कैंट है इसका नाम जो है बदलने की मंजूरी दी है और अब इसे अयोध्या कैंट के नाम से जाना जाएगा। इससे पहले आपको याद होगा जो उत्तर प्रदेश का जिला था फैजाबाद, इसका नाम चेंज किया गया था और अयोध्या इसका नाम किया गया था। तो अभी जो है एक जो फैजाबाद कैंट था इसका भी नाम अभी बदल दिया गया है और अयोध्या कैंट इसे कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 किसे दिया गया? तो रसायन के क्षेत्र के नोबेल पुरस्कार की भी घोषणा की जा चुकी है और इस बार ये किसको दिया गया है? तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। जो तीन नाम यहाँ पर लिखे हैं, कैरोलिन बटोर्जी, के बैरी शार्पलेस और मोर्टन मेल्डल, तो ये तीन व्यक्ति को जो है संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया है रसायन के क्षेत्र में। दोस्तों रसायन विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है वो अमेरिकी और डेनमार्क के रसायनज्ञों को दिया गया है। तीन लोग हैं, तीनों के नाम याद रखेंगे क्या है, तो अमेरिका के हैं कैरोलिन बटोर्जी और के बैरी शार्पलेस और डेनमार्क के मॉर्टन मेल्डल। तो इन्हें जो है 2022 का रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों इन्हें क्यों दिया गया, किसके लिए दिया गया? तो क्लिक केमिस्ट्री और बायो ऑर्थोगोनल केमिस्ट्री के विकास के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। यह पुरस्कार शार्पलेस के लिए दूसरा नोबेल है क्योंकि 2001 में रसायन विज्ञान का नोबेल उन्होंने जीता था, जो के बैरी शार्पलेस हैं इन्होंने। तो नाम याद रखेंगे, तीनों काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि रसायन के क्षेत्र में साल 2022 में नोबेल पुरस्कार, तो तीनों के नाम याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, ये कैरो कैरोलिन बर्टोजी हैं, ये मोर्टन मेल्डल हैं और ये के बेरी शार्पलेस।
अगला है, विश्व में कौन सा देश चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है? तो हमारा जो देश है ये विश्व का सबसे बड़ा चीनी का उत्पादक बन गया है। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा। दोस्तों भारत जो है ये दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक और दुनिया में चीनी का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक बन गया है। तो यहाँ पर याद रखेंगे, निर्यातक की अगर बात करें तो दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक और अगर उत्पादक की बात करें तो पहला सबसे बड़ा उत्पादक ये बन गया। उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के अनुसार सहायक अंतर्राष्ट्रीय कीमतों और केंद्र सरकार की नीति ने भारतीय चीनी उद्योग की इस उपलब्धि को साकार किया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखेंगे कि दुनिया का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक जो है देश कौन सा बन गया है, तो ये बन गया है भारत। और अगर बात करें कि दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन सा बन गया है चीनी का, तो ये बन गया है दूसरे नंबर पर, सॉरी याद रखेंगे भारत दूसरे नंबर पर निर्यातक बना है और उत्पादक की बात करें तो ये सबसे बड़ा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा और सहकार भारती मिशन द्वारा विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला किस राज्य में आयोजित की गई? तो यहाँ पर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ए, हरियाणा में। विशाल किसान सम्मेलन कार्यशाला का आयोजन राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन और सहकार भारती द्वारा बयानपुर गांव सोनीपत में है, हरियाणा में। तो यहाँ पर यह आयोजित किया गया। कार्यशाला में 200 से अधिक किसानों ने भाग लिया। यहाँ यह गंगा बेसिन में किसानों के बीच प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था। तो याद रखेंगे विशाल जो किसान सम्मेलन कार्यशाला है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है, तो हरियाणा के सोनीपत में जो है इसका आयोजन किया गया और इसमें 200 से अधिक किसानों ने भाग लिया और ये गंगा बेसिन में किसानों के बीच प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए आयोजित किया गया था। दोस्तों यहाँ पर बात है हरियाणा की, तो हरियाणा के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैप में देखेंगे कि हरियाणा है कहाँ पर। तो ये इंडिया का मैप है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मैप में हरियाणा। जो मैं रेड से बॉर्डर कर रहा हूँ ये हरियाणा है और जो हरियाणा है ये भारत की किन किन राज्यों की सीमा को टच करता है तो इसे भी आप लोग याद रखेंगे। पंजाब हो गया, नीचे की ओर देखेंगे राजस्थान हो गया, यहाँ पर उत्तर प्रदेश हो गया और दोस्तों जो हरियाणा है ये ऊपर की ओर हिमाचल प्रदेश को और उत्तराखंड की सीमा को भी ये टच करता है। तो याद रखेंगे ये सारे राज्य हैं जिनकी सीमा को टच करता है और यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली भी है। दोस्तों हरियाणा की कैपिटल क्या है, तो चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर और हरियाणा के गवर्नर बंदारू दत्तात्रेय। और दोस्तों हरियाणा से एक क्वेश्चन याद रखेंगे, हाल ही में आपको बताया था परसों या उससे पहले की वीडियो में कि विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क जो है ये कहाँ पर स्थापित किया जा रहा है, तो हरियाणा के गुरुग्राम में स्थापित किया जा रहा है। याद रखेंगे आप, हरियाणा के गुरुग्राम में स्थापित किया जा रहा है विश्व का सबसे बड़ा सफारी पार्क।
अगला क्वेश्चन है, साहित्य के क्षेत्र में 2022 का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा बी एनी एनॉक्स को। यहाँ पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं, इन्हें साल 2022 का साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों, रॉयल स्वीडिश एकेडमी ने गुरुवार को जो फ्रांस की लेखिका हैं एनी एनॉक्स, इनको जो है साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की है। नोबेल कमेटी के अनुसार एनी को साहस और नैतिक सटीकता के साथ व्यक्तिगत स्मृति की जड़ों, व्यवस्थाओं, सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करने के लिए चुना गया। एनी एनॉक्स ने फ्रेंच, इंग्लिश में कई उपन्यास, लेख, नाटक और फिल्में भी लिखी हैं। साल 2021 की अगर हम बात करें कि साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार किसको दिया गया था, तो उनका नाम भी याद रखेंगे, अब्दुल रजाक गुरना को साल 2021 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था साहित्य के क्षेत्र में। तो 2022 का याद रखेंगे एनी एनॉक्स को। और इन्हें क्यों दिया गया? तो इन्हें इसलिए दिया गया है क्योंकि इन्होंने जो है बड़े ही साहस और नैतिक सटीकता के साथ व्यक्तिगत स्मृति की जड़ों, व्यवस्थाओं, सामूहिक प्रतिबंधों को उजागर करने का काम किया है। तो इसी के चलते इन्हें जो है 2022 का साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा मतदाता जंक्शन जागरूकता कार्यक्रम शुरू किया गया? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, चुनाव आयोग के द्वारा। दोस्तों, मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो राजीव कुमार हैं, इन्होंने निर्वाचन आयुक्त अनूप चंद्र पांडे के साथ आकाशवाणी के रंग भवन नई दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान एक वर्षीय मतदाता जागरूकता कार्यक्रम मतदाता जंक्शन के नाम से जो है शुरू किया है। मतदाता जंक्शन ऑल इंडिया रेडियो के सहयोग से निर्वाचन आयोग द्वारा निर्मित बावन कड़ियों का एक क्या है, रेडियो श्रृंखला है। ये पंद्रह मिनट का कार्यक्रम होगा जिसे हर शुक्रवार को शाम सात बजे से नौ बजे तक विविध भारतीय जो भारत के स्टेशन हैं, एफएम रेनबो है, एफएम गोल्ड और आकाशवाणी के प्राथमिक चैनलों पर किया जाएगा। तो ये क्या है मतदाता जंक्शन? ये एक कार्यक्रम है, रेडियो की एक श्रृंखला है जो कि 15 मिनट का कार्यक्रम होगा और हर शुक्रवार को सात बजे से नौ बजे तक भारतीय के स्टेशनों एफएम रेनबो पर और इसके अलावा एफएम गोल्ड और आकाशवाणी के प्राथमिक चैनलों पर इसको जो है प्रसारित किया जाएगा। तो याद रखेंगे मतदाता जंक्शन किसने इसका शुभारंभ किया है? तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने अनूप चंद्र पांडे के साथ। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में गेल इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा सी, संदीप कुमार गुप्ता ने। जो अनुभवी वित्त पेशेवर हैं संदीप कुमार गुप्ता, इन्होंने देश की सबसे बड़ी जो गैस कंपनी है गेल इंडिया लिमिटेड, तो इसमें अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। संदीप कुमार गुप्ता जो पहले इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन में निदेशक थे वित्त विभाग के, तो 31 अगस्त 2022 को ये सेवानिवृत्त हुए।
और किसकी जगह लेंगे? तो 31 अगस्त को सेवानिवृत्त जो हुए हैं मनोज जैन, उनकी ये जगह लेंगे। संदीप कुमार गुप्ता का कार्यकाल फरवरी 2026 तक रहेगा। गेल के प्राकृतिक गैस पाइपलाइन नेटवर्क में 21 राज्य शामिल हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे कि जो गेल इंडिया लिमिटेड है इसके अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संदीप कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी राज्य सरकार आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का शुभारंभ करने जा रही है? तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, झारखंड। दोस्तों आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम, ये जो कार्यक्रम है ये झारखंड सरकार दो चरणों में शुरू करने जा रही है। पहला चरण 12 अक्टूबर से लेकर के 22 अक्टूबर तक रहेगा और दूसरा जो चरण है वो 1 नवंबर से लेकर के 14 नवंबर तक रहेगा। तो ये जो कार्यक्रम है याद रखेंगे आप, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम, झारखंड सरकार इसको शुरू करने जा रही है। दोस्तों झारखंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर झारखंड के बारे में देखते हैं। तो सबसे पहले मैप में देखेंगे कि झारखंड है कहाँ पर। तो ये देख सकते हैं मैप में है झारखंड। ये जो झारखंड है ये भारत के किन किन राज्यों की सीमा को टच कर रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर की ओर बिहार हो गया, यहाँ पर आप देखेंगे छत्तीसगढ़ है, यहाँ पर उड़ीसा है, ये वेस्ट बंगाल है और यहाँ पर ये यूपी है। तो ये सारे राज्य हो गए जो कि झारखंड की सीमा को साझा करते हैं। झारखंड की कैपिटल क्या है? तो रांची झारखंड की कैपिटल है। झारखंड के चीफ मिनिस्टर हेमंत सोरेन और झारखंड के गवर्नर कौन है? तो रमेश बैस, ये झारखंड के गवर्नर हैं। और दोस्तों झारखंड से एक क्वेश्चन याद रखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारत का पहला जिला ऐसा कौन सा है जहां पर हर ग्राम पंचायत में पुस्तकालय है, यानी हर ग्राम पंचायत में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला कौन सा है? तो ये झारखंड का ही जिला है, जामताड़ा, याद रखेंगे नाम। तो जामताड़ा जो जिला है ये हर ग्राम पंचायत में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बना है। तो दोस्तों ये थे 7 अक्टूबर से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि वर्ल्ड एनिमल डे कब मनाया जाता है। तो हर साल 4 अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे मनाया जाता है और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसका सही जवाब किया। और मैं आपसे हर रोज़ कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो ये है आज का क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री महासंघ के उपाध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और दोस्तों सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.